Doston hamare channel Gyan bhandhar me aapka बहुत बहुत swagat hai। आज हम जानेंगे एक व्यक्ति अपराध करे और दूसरा सिर्फ साथ रहे तो दूसरा अपराधी माना जाएगा या नहीं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अक्सर देखा जाता है कि जब कोई अपराध घटित होता है तब एफआईआर में अपराध से संबंधित धाराओं के साथ भारतीय दंड संहिता की धारा 34 को भी जोड़ा जाता है। इस धारा को अन्य धाराओं के साथ में क्यों जोड़ा जाता है एवं किसी व्यक्ति के साथ अगर कोई अपराध घटित होता है तब आप धारा 34 को किस कारण जुड़वा सकते हैं। भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 34 की परिभाषा कहती है कि अगर किसी भी अपराध को दो या दो से अधिक व्यक्ति समान उद्देश्य के साथ करते हैं तब वो अपराध घटित हो या न हो, तब उस अपराध की मुख्य धारा के साथ में भारतीय दंड संहिता की धारा 34 को जोड़ा जाता है। जी हाँ, भारतीय दंड संहिता की धारा 34 ये कहती है कि अगर कोई व्यक्ति समान उद्देश्य के लिए कोई अपराध करता है, उसका साथ देने वाले सभी व्यक्ति अपराधी होंगे एवं सभी को एक समान सजा भी मिलेगी। जैसे कि अगर आरोपियों ने मृतक पर तेज धार वाले हथियारों तथा लाठियों से हमला किया, एक आरोपी के पास तेज धार वाला हथियार था जबकि दूसरे के पास केवल लाठी थी। मेडिकल रिपोर्ट के अनुसार हत्या धारदार हथियार के प्रहार से हुई थी, लेकिन चूंकि दूसरे आरोपी ने समान आशय को अग्रसर करने के लिए हमला किया था, अतः न्यायालय द्वारा उसे भी प्रथम आरोपी के साथ भारतीय दंड संहिता की धारा 304-34 के अंतर्गत हत्या के लिए दोषी ठहराया जाएगा। तो दोस्तों, अब आप समझ गए होंगे कि अगर एक व्यक्ति अपराध करे और दूसरा सिर्फ साथ रहे तो दूसरा अपराधी माना जाएगा या नहीं। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट जरूर करें ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे वीडियो लाते रहे। धन्यवाद।